हेलो दोस्तों, मैं कुंदन कुमार हमारे youtube channel KR Exam में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि आज से जैक बोर्ड क्लास टेंथ के कंपार्टमेंट परीक्षा का फॉर्म अप्लाई हो रहा है तथा कल से जैक बोर्ड क्लास ट्वेल्व के कंपार्टमेंट परीक्षा का भी फॉर्म अप्लाई होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपना फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, खुद से अप्लाई करना है या फिर स्कूल से अप्लाई करना है, ऑनलाइन अप्लाई करना है या ऑफलाइन अप्लाई करना है, आपको इसमें कितने चार्जेस देने पड़ेंगे, कितने पैसे लगेंगे, मैं आपको सभी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आप लोग पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा, 10वीं और 12वीं दोनों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पूरा जानकारी को। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे में जो रेड कलर का आपको बटन दिख रहा है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में बेल आइकॉन की घंटी है, इसको भी दबा दीजिए ताकि आपको जैक बोर्ड से रिलेटेड पल पल की अपडेट मिलते रहे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पूरा जानकारी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले जैक के ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलता हूं, जहां पर जैक ने आज की डेट में एक नोटिस जारी किया है जिसमें बताया गया है कि आपको अपना फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मैं इस समय अपने डेस्कटॉप के साइट पे हूं। तो सबसे पहले मैं जैक के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेता हूं, ठीक है। तो जैक का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आप सभी को मालूम होगा, jac jharkhand gov dot in, ठीक है। इसको मैं सबसे पहले ओपन कर लिया। इसके वेबसाइट में जाने के बाद में तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसके वेबसाइट को मैंने ओपन कर लिया हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपका सबसे पहले यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है सेकेंडरी कंपार्टमेंट एग्जाम फॉर्म 2020, ठीक है। इसको मैं सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद में इस प्रकार का आएगा। तो ये आप अपने मोबाइल पे नहीं खोल सकते हैं, ठीक है। आप यदि सोचेंगे कि हम खुद से देखेंगे तो ये आपका मोबाइल में नहीं खुलेगा, क्योंकि ये सिर्फ आप कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में आप खोल सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो थर्ड नंबर ऑप्शन है, यहाँ पर पूरा डिटेल दिया है। देखिए तीसरा नंबर जो आपको दिया हुआ है, इसको मैं सबसे पहले क्लिक करके आपको दिखाता हूं। देखिए यहां पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका एक नोटिस खुल के आएगा जैक की तरफ से, ठीक है। देखिए तो चलिए दोस्तों, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूं ताकि आपको देखने में सुविधा हो, ठीक है। तो इसको मैंने सबसे पहले हल्का जूम कर लिया। तो देखिए दोस्तों, अब आपको यहाँ पर क्लियर दिख रहा होगा। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि झारखंड अधिविद्य परिषद रांची, उसके बाद बोल रहा है कि संपूरक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट प्लस टू परीक्षा 2020 के परीक्षा आवेदन प्रपत्र भरने संबंधी आवश्यक निर्देश। तो चलिए देखते हैं अब इसको डिटेल में इसमें क्या बता रहा है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले बोल रहा है कि सत्र 2018-20 के पंजीयन के लिए पंजीयन के लिए विद्यालय, महाविद्यालय, प्लस टू विद्यालय को उपलब्ध कराए गए यूजर आईडी। देखिए यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, यहाँ बोल रहा है कि यूजर आईडी एवं पासवर्ड का उपयोग करके परीक्षा आवेदन प्रपत्र भरा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोग इसको खुद से नहीं भर सकते हैं, आपको स्कूल से भरना पड़ेगा, ठीक है। ये जो यूजर आईडी और पासवर्ड का बात यहाँ पर बोल रहा है, तो ये यूजर आईडी और पासवर्ड सिर्फ स्कूल वाले को पता है, स्कूल में भेज दिया गया है और आपको स्कूल में जाके इस फॉर्म को भरना पड़ेगा। उसके बाद आगे बोल रहा है यहाँ कि वैसे परीक्षार्थी जिन्होंने वार्षिक माध्यमिक इंटरमीडिएट, ठीक है, माध्यमिक मतलब मैट्रिक और इंटरमीडिएट मतलब इंटर, ठीक है। इंटरमीडिएट परीक्षा 2020 में अधिकतम तीन विषयों में अनुत्तीर्ण हुए हैं, मतलब यदि कोई विद्यार्थी तीन विषयों में फेल हुआ है तो संपूरक परीक्षा में मात्र जो है मात्र तीन विषयों ऐच्छिक विषय सहित तो सम्मान मतलब सम्मिलित उसमें होने के लिए आवेदन दे सकते हैं। यदि आप तीन विषयों में फेल हो चुके हैं तो आप इसके लिए फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि एवं आवेदन उपलब्ध आ, मतलब यहाँ पर बोल रहा है कि एवं ऑनलाइन उपलब्ध आवेदन प्रपत्र में वार्षिक माध्यमिक इंटरमीडिएट परीक्षा 2020 का रोल कोड एवं रोल नंबर का उल्लेख होना आवश्यक है। तो चलिए देखते हैं अब आगे। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि संपूरक परीक्षा में समुन्नत एवं क्वालिफाइंग परीक्षा की अनुमति नहीं है। तो दोस्तों इसमें आप लोगों का कोई क्वालिफाइंग की मार्क नहीं दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ बोल रहा है कि विलंब शुल्क सहित परीक्षा आवेदन प्रपत्र भरने हेतु चालान जनरेट करने की तिथि, देखिए यहाँ पर आप बोल रहा है तिथि आप लोगों का दिया गया है, माध्यमिक मतलब इंटर के लिए बोला गया है और या नहीं मैट्रिक के लिए यहाँ यहाँ बोला गया है और यहाँ बोला गया है इंटर के लिए, ठीक है। तो देखिए मैट्रिक के लिए यहाँ बोला गया कि दिनांक 5 अगस्त 2020 से 25 अगस्त 2020 तक आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं बिना लेट फाइन से, ठीक है। उसके बाद यहाँ बोल रहा है इंटर के लिए 6 अगस्त मतलब कल से लेकर और 26 अगस्त 2020 तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं इसके लिए बिना लेट फाइन से, ठीक है। अब देखिए विलंब शुल्क के साथ, अब मतलब यदि आप लेट कर देते हैं इसके बाद यदि डालते हैं तो यहाँ बोल रहा है कि विलंब शुल्क सहित बैंक में चालान के माध्यम से शुल्क जमा किया जाएगा अट्ठाईस आठ दो हज़ार बीस तक, ठीक है। अब देखिए आगे बोल रहा है कि विलंब शुल्क सहित ऑनलाइन परीक्षा भरने की तिथि यहाँ दिया हुआ है अट्ठाईस से अट्ठाईस नहीं छब्बीस अगस्त से छब्बीस अगस्त से पाँच सितंबर तक फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ दिया गया है इंटर के लिए सत्ताईस अगस्त से पाँच अगस्त तक नहीं पाँच सितंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आप लोगों को कितना कितना पैसे अब आपको जमा करना पड़ेगा। अब आपका पैसे का बात आता है, बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट करते हैं कि सर चार्जेस इसमें कितने लगेंगे। तो देखिए यहाँ पर चार्जेस के बारे में पूरा डिटेल दिया हुआ है। यहाँ बोल रहा है कि विलंब शुल्क सहित देखिए यहाँ पर जो है इसका चालान काटना पड़ेगा यदि आप लेट कर देते हो तो, और यदि लेट नहीं भी करते हो तो आपको कुछ चार्जेस लगेगा, वो यहाँ पर दिया दिया हुआ। देखिए परीक्षा आवेदन प्रपत्र यदि आप भरते हैं तो इसके लिए आपको अस्सी रुपया लगेगा, मैट्रिक के और इंटर के दोनों के छात्र छात्राओं के लिए अस्सी रुपये, ठीक है, सबसे पहले भरने के लिए। उसके बाद उसके बाद यहाँ बोल रहा है कि परीक्षा शुल्क, आप जो परीक्षा में बैठेंगे उसके लिए शुल्क आपको लगेगा एक सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। प्रत्येक विद्यार्थियों को, आप भले लेट करते हो या लेट नहीं करते हो, लेकिन आपको ये चार्जेस देना ही पड़ेगा। यहाँ बोल रहा है एक सौ पच्चीस रुपये आपको लगेगा ही एक विषय के लिए, ठीक है, सिर्फ एक विषय के लिए आपको एक सौ पच्चीस रुपये नहीं, यहाँ पर बोल रहा है एक विषय के लिए इंटरमीडिएट का, यहाँ पर मैट्रिक का बात कर रहा है, यहाँ पर मैट्रिक का लग जाएगा आपको एक सौ पच्चीस रुपये परीक्षा शुल्क। मतलब आप कितनों भी मतलब आप यदि एक विषय, दो विषय, तीन विषय का यदि परीक्षा देना चाहते हो तो आपका एक सौ पच्चीस रुपये ही आपको देना पड़ेगा, ठीक है। और यदि इंटरमीडिएट के लिए है तो इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं को एक विषय के लिए एक सौ रुपये देना पड़ेगा और यदि आप एक से अधिक विषय लेते हैं तो उसके लिए आपको एक सौ अस्सी रुपये देना पड़ेगा। आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों, मैं आपको क्लियरली और एक बार क्लियर कर देना चाहता हूँ। देखिए, आप यदि परीक्षा पत्र भरते हो, यदि आप आवेदन करते हैं तो आपको अस्सी रुपये तो लगाएगा, ठीक है। आपको सबसे पहले अस्सी रुपये लगेगा। उसके साथ साथ यहाँ पर बोल रहा है आपको, तो उसके बाद यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि परीक्षा शुल्क, यदि आप परीक्षा में बैठते हैं तो उसके लिए मैट्रिक के छात्र छात्राओं के लिए यदि एक विषय हो या एक से अधिक विषय हो तो उसके लिए एक सौ पच्चीस रुपये आपको देना ही पड़ेगा। मतलब अब आप इसको जोड़ सकते हैं, अब एक सौ पच्चीस रुपये और अस्सी रुपये टोटल कितना हो गया दोस्तों, इसमें इसमें आपका हो गया दो सौ पाँच रुपये, ठीक है। तो दो सौ पाँच रुपये मैट्रिक के छात्र छात्राओं को देना पड़ेगा, ठीक है। और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राएं यदि है तो उनके लिए एक सौ रुपये तो आपको लगेगा चार्जेस सबसे पहले एक विषय के लिए। और यदि आप एक से अधिक विषय लेते हैं तो एक से अधिक विषय के लिए, मतलब यदि आप दो विषय में फेल हैं या फिर तीन विषय के में फेल हैं तो आपको एक सौ अस्सी रुपये लगेंगे, ठीक है। एक सौ अस्सी रुपये मतलब आप यदि एक, एक विषय में यदि फेल है तो आपको लग जाएगा टोटल एक सौ अस्सी रुपये, ठीक है, एक सौ अस्सी रुपये। और यदि आप यदि एक से अधिक विषय में फेल हैं तो आपको लग जाएगा, अब एक सौ अस्सी को और अस्सी को आप जोड़ लीजिए, कितना हो जाता है दोस्तों, दो सौ साठ रुपये आपको जमा करना पड़ेगा, ठीक है, दो सौ साठ रुपये। उसके बाद देखिए यहाँ पर बोल रहा है लोकल लेवी के लिए दो सौ, उसके बाद यहाँ इंटरमीडिएट के लिए दो सौ पचास, ठीक है। और विविध शुल्क आपका यहाँ पर दिया हुआ तीस रुपये और इसके लिए भी तीस रुपये, दोनों के लिए तीस तीस रुपये, ठीक है। और अंक पत्र जो आपको मार्कशीट आएगा, ठीक है, मार्कशीट जो आपको दिया जाएगा अंक पत्र, उसके लिए आपको नब्बे रुपये चार्जेस लगेंगे और इंटर के भी नब्बे रुपये चार्जेस लगेंगे, ठीक है। मतलब इसमें सभी का चार्जेस लिया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है परीक्षा विलंब शुल्क, यदि आप परीक्षा में यदि आप आपका लेट हो जाता परीक्षा का फॉर्म भरने में तो आपको दो सौ पचास रुपये अप्लाई करना पड़ेगा मैट्रिक के लिए और इंटर के लिए तीन सौ रुपये। मतलब इसमें आपका लगता था कितना, इसमें यदि आप मतलब बिना विलंब शुल्क के भरेंगे तो आपको लगेगा कितना, इसमें इंटर के लिए आपका लगेंगे दो सौ साठ रुपये और मैट्रिक के लिए आपका लग जाएंगे दो सौ पाँच रुपये, ठीक है। और यदि आपका लेट फाइन हो जाता तो लेट फाइन के साथ आपको लग जाएंगे दो सौ पचास रुपये और इंटर के लिए लग जाएंगे तीन सौ रुपये, ठीक है। तो ये था दोस्तों पूरा नोटिस जो कि जैक बोर्ड की तरफ से जारी किया गया। अब आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको फॉर्म को कहां पर अप्लाई करना है। आप खुद से अप्लाई इसको नहीं कर सकते हैं, आपको स्कूल जाके भरवाना पड़ेगा स्कूल के हेडमास्टर से, ठीक है। उन्हीं के पास यूजर आईडी और पासवर्ड दिया गया है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं कि आपको कहां पर जाके मतलब स्कूल वाले आपका फॉर्म को अप्लाई करेंगे। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको क्लियर दिख रहा होगा क्लिक here log in, ठीक है। ये लॉग इन को क्लिक करना है। तो देखिए लॉग इन को जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए दोस्तों यूजर आईडी और पासवर्ड मांग रहा है। यहाँ सबसे पहले यूजर आईडी और यहाँ पर पासवर्ड। ये सिर्फ यूजर आईडी और पासवर्ड हमें में से किसी को पता नहीं है, ये सिर्फ स्कूल की तरफ से पता किया गया, मतलब स्कूल को भेज दिया गया है। अब स्कूल वाला ही आपका जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, आप खुद से नहीं कर सकते हैं। तो मैट्रिक का आज से स्टार्ट हो गया हो और इंटर का कल से स्टार्ट होगा छः अगस्त से। तो जो जो विद्यार्थी अप्लाई करना चाहते हैं आप लोग स्कूल से जाके अप्लाई कर लीजिए, ठीक है। तो ये था दोस्तों पूरा जानकारी जो कि मैंने आपको बता दिया। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको जैक बोर्ड से रिलेटेड पल पल की अपडेट मिलते रहे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नए न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए बाय।